गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लोग जो टॉपिक कवर करने वाले हैं वो है ICT in our daily life ठीक है? तो आईसीटी का हमारे डेली लाइफ में क्या इस्तेमाल है और हम लोग किस तरह से यूज़ करते हैं उन सब चीज़ों के बारे में देखेंगे, थोड़ा जानेंगे और आईसीटी टूल्स के बारे में कि आईसीटी के अंदर कौन कौन से टूल्स हम लोग इस्तेमाल करते हैं उसके बारे में। तो आप अपने बुक में, ठीक है, page number A seventy two में देख सकते हैं कि वहाँ पे टोटल सिक्स सीन्स दिखाए गए हैं। मतलब बताया गया है किन किन चीज़ों के बारे में मैं उसको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। सबसे पहला चीज़ दिखाया गया सीन वन क्या है, सोच ऑनलाइन मल्टीप्लेयर गेमिंग, ठीक है, कि मल्टीप्लेयर गेमिंग के बारे में बताया गया है। तो आप आईसीटी का इस्तेमाल उसमें भी करते हैं। जैसे वो यहाँ पे पिक्चर में दिखाया जा रहा है कि वो अपनी सिस्टर बोला, सिस्टर मैंने यूसुफ को हरा दिया। तो उसकी सिस्टर क्या कह रही है, यूसुफ जो कि सऊदी अरबिया से था, जो तुम्हारे साथ खेलता था। तो आप समझ सकते हैं कि आईसीटी का इस्तेमाल फिर किसमें हो रहा है, मतलब हम लोग मल्टीप्लेयर्स गेम खेल सकते हैं सबसे पहली चीज़ तो, मतलब बहुत सारे लोग मिलके, और वो कहीं से भी हो सकता है ग्लोबली, ठीक है। मतलब अगर हम चाहें तो हम किसी अमेरिका के प्लेयर के साथ, किसी ब्रिटेन के प्लेयर के साथ, किसी ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर के साथ खेल सकते हैं एक ही मैच में, ठीक है, या फिर उसके अगेंस्ट भी खेल सकते हैं और बहुत ही ईजिली। जैसे कि आजकल बहुत सारे ऐसे गेम्स हैं भी, पबजी हैं, फ्री फायर हैं और भी बहुत सारे गेम्स हैं जहाँ पे लोग ग्लोबली अन्य लोगों के साथ खेलते हैं, तो वहाँ पे आईसीटी का इस्तेमाल हो रहा है। इसके बाद सीन टू दिखाया गया है ऑनलाइन पेमेंट का, ठीक है। तो अभी ये चीज़ देख रहे हैं, अभी इंडियन गवर्नमेंट भी ऑनलाइन पेमेंट को कितना बढ़ावा दे रही है, ठीक है। इसके अलावा पेटीएम है, गूगल पे है, मूवी क्विक मोबी क्विक है, और ये मार्केट धीरे धीरे इतना फेमस हो रहा है कि इसमें बाकी कंपनियां भी, जैसे एयरटेल पेमेंट हो गया, गूगल जियो का पेमेंट हो गया, ठीक है, अमेजन पेमेंट हो गया, वो सब भी आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट भी इस समय बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, ठीक है। और अब तो मतलब जैसा दौर चल रहा है वहाँ भी ऑनलाइन पेमेंट को और बढ़ावा दिया जा रहा है कि लोग कांटेक्ट ना करें और दूर से ही जो भी लेन देन हो वो हो जाए। इसके बाद सीन थ्री जो दिखाया गया आपको, सीन टू में एक और बात कि अभी ऑनलाइन पेमेंट का क्या है, जैसे आप बिज, आपको मतलब बिजली का बिल भरना हो, मोबाइल रिचार्ज करना हो, डिश टीवी का रिचार्ज करना हो, ठीक है, बहुत सारे काम आप ऑनलाइन कर सक, मतलब आराम से पेमेंट कर सकते हैं उसको। सीन थ्री में आपको दिखाया गया है ऑनलाइन शॉपिंग के बारे में, ठीक है। तो ऑनलाइन शॉपिंग भी आजकल क्या हो गया, आजकल बहुत ज़्यादा हो गया है। लोगों को मतलब अगर कोई आसपास आपकी चीज़ नहीं मिलती या फिर आपको कोई चीज़ पसंद नहीं आती है तो आप उसको ऑनलाइन भी देख सकते हैं और उसको आराम से फ्लिपकार्ट है, अमेज़न है, स्नैपडील है, ठीक है, और भी सारी कंपनियां हैं, तो आप वहाँ से आराम से मंगवा सकते हैं। और कुछ चीज़ें ऐसी भी होती हैं जो आपको मतलब अपने इलाके में मिले ही ना, ठीक है, जो बाहर की ही बनती हो, बाहर ही बनती हो, तो आप उसको भी आराम से ऑर्डर कर सकते हैं ऑनलाइन और उसको मंगवा सकते हैं, मतलब ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं उस तरीके से। इसके बाद सीन फोर में दिखाया गया आपको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए, ठीक है। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जो आपसे बहुत दूर हैं, ठीक है, आपको अगर कोई आपके फ्रेंड्स हैं दूर से तो आप उनसे बात करता बात कर सकते हैं वीडियो से, ठीक है। इसके अलावा अभी इस समय ये बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। जैसे अभी जितने भी टीचर्स हैं, सारे जो बच्चों की पढ़ाई हो रही है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए की जा रही है। इसके अलावा मीटिंग्स की जा रही हैं। इसके अलावा जो बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बिजनेस हैं, वो भी इसी तरीके से हैंडल किए जा रहे हैं। बल्कि यहाँ तक कि जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले या फिर जो कोर्ट्स के फैसले आ रहे हैं, वो भी इसी तरह से जो कार्रवाई हो रही है कोर्ट की, वो भी ऐसे ही चल रही है, ठीक है। तो इसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा किया जा रहा है। इसके बाद मीडिया शेयरिंग है। तो मीडिया शेयरिंग का मतलब है कि मीडिया फाइल्स, यानी जैसे आपकी फ़ोटोज़ हो गई, वीडियो हो गई, या कोई रिपोर्ट हो गया, या फिर कुछ भी हो गया, तो आप उसको सोशल नेटवर्क के ज़रिए आप उसको शेयर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल दिया गया है, मतलब कि उनको जाना है डॉक्टर के पास, ठीक है। तो बट अब वो अगर मान लीजिए डॉक्टर दूर है या फिर आप डॉक्टर के पास अभी जा नहीं पा रहे हो किसी वजह से, तो क्या कर सकते हैं आप कि मतलब आपको रिपोर्ट देनी है, आपको रिपोर्ट पे उनसे पूछना है, तो आप उस रिपोर्ट को व्हाट्सएप पे या उनके गूगल पे, मतलब जो भी वो जैसा कहें, ठीक है, आप वहाँ पे उसको भेज सकते हैं, ठीक है। बहुत सारी वेबसाइट्स होती हैं जहाँ पे अपलोड कर सकते हैं और वहाँ पे जो डॉक्टर्स होंगे वो आपको देख के बता सकते हैं, ठीक है, कि आपको क्या करना चाहिए आगे। ये हमेशा काम नहीं आता बट काफ़ी जगह काम आ सकता है, ठीक है। तो जैसे आपको अभी जो इंटरव्यू देने जाना है तो क्या होता है, चल के आपको सीवी पहले भेजनी होती है, तो आप सीवी ऑनलाइन तरीके से भेज सकते हैं, ठीक है, व्हाट्सएप पे, या फिर आप उसके वेबसाइट उनके भेज सकते हैं ताकि वो आपका सीवी देख सकते हैं और इसके बाद फिर उनको आपको बुलाने लायक हैं या नहीं वो पहले ही डिसाइड कर सकते हैं। तो इससे आपका भी टाइम बच जाएगा और उनका भी टाइम बच जाएगा। और इसके अलावा जो सीन सिक्स है लास्ट वाला, उसमें दिखाया गया है कि बहुत सारी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके कि ब्रॉडकास्ट कर सकते हैं, वेबकास्ट कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें हैं। तो जैसा कि क्या है, जैसा कि आपको न्यूज़ चैनल पे दिखाया जाता है, ठीक है, वो सारी चीज़ें कास्टिंग की जाती है, ब्रॉडकास्ट किया जाता है पूरा, ठीक है, सीरियल्स होते हैं और जैसे जो भी मोदी जी से जाते हैं, ठीक है, आपके प्राइम मिनिस्टर जब आते हैं तो लाइव आते हैं, तो आप वहाँ से आपका जो क्रिकेट होता है, जो क्रिकेट का मैच होता है, ठीक है, वो भी लाइव ब्रॉडकास्ट किया जाता है, आप उसको लाइव अपने चैनल्स पे देख सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको आपकी अभी फ़िलहाल बहुत सारी पढ़ाई हो रही है इस तरह से, जो यूट्यूब के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए, ठीक है, लाइव किया जा रहा है, तो आप वहाँ से भी उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि बताया जा रहा है आपको कि आईसीटी का इस्तेमाल, ये सारी हम लोग जो अभी जितने भी सीन देखे, ठीक है, सब में आईसीटी का ही इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है, ये पूरा आईसीटी का ही यूज है। और अभी जिस तरह की सिचुएशन है और जिस तरह का जनरेशन है, ये बहुत ही आम बात हो गई है, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारे तरीके हैं जिनके ज़रिए जो आईसीटी है यानी कंप्यूटर्स हमारी लाइफ में, टेक्नोलॉजी जो है हमारे लाइफ में इंक्लूड है, ठीक है। बल्कि यहाँ मतलब जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन से लेके, ठीक है, ऑटोमेटिक डोर्स आ गए हैं, ट्रैफिक लाइट सिस्टम है और हीटिंग सिस्टम के लिए बना हुआ है, जैसे अलार्म वाला जो लगाता है सिस्टम कि जैसे ही ज़्यादा हीट होगा खुद ही अलार्म बजना शुरू हो जाएगा, खुद ही शावरिंग भी होने लगेगी, ठीक है।
बल्कि बड़े बड़े गार्डन्स में तो यहाँ तक होता है कि ऑटोमेटिक वहाँ पे पानी भी पेड़ पौधों में जा सकता है वो टाइम से, ठीक है। तो मतलब बहुत सारी चीज़ यहाँ पे कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो हमारी लाइफ में अभी के लिए एकदम कॉमन सी बात हो गई है, ठीक है। टेक्नोलॉजी और कंप्यूटर हमारी लाइफ में एकदम मिक्स हो चुका है इस समय। आपको पाँच ऐसे एग्जाम्पल और बताने हैं जहाँ पे आपको लगता है कि आईसीटी का इस्तेमाल, ठीक है, पहले के मुकाबले अब ज़्यादा हो रहा है या फिर पहले नहीं होता था अभी हो रहा है, ठीक है। तो आपको ऐसे पाँच एग्जाम्पल जो भी आपको लगे वो आपको व्हाट्सएप पे भेजना है। अब हम लोग आईसीटी टूल्स के बारे में जानते हैं, ठीक है। तो आईसीटी टूल्स क्या होते हैं? आईसीटी टूल्स मतलब ऐसे डिवाइसेस या ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी यानी आईसीटी में इस्तेमाल किया जाते हैं, ठीक है। जैसे कि कंप्यूटर हैं, सेल फोन्स हैं, इंटरनेट है, ईमेल है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग है, सॉफ्टवेयर है, रेडियो है, टेलीविज़न है, लैपटॉप है, टैबलेट है, ठीक है। तो हम इन सारी चीज़ों का कहीं ना कहीं, ठीक है, पूरी टेक्नोलॉजी का किसी न किसी तरीके से यूज करते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है, आईसीटी टूल्स में आ जाती हैं। हम लोग सबसे पहले देखते हैं कंप्यूटर्स एंड लैपटॉप्स के बारे में, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस हैं जिनमें कि एक स्पेसिफिक प्रोसेसर लगा होता है, ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर जो कि उसके अंदर होगा, ठीक है। और ये उनको जैसा प्रोग्राम या फिर जैसा सॉफ्टवेयर उनके अंदर होगा उसके अकॉर्डिंग काम करते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कंप्यूटर का नॉर्मली क्या मतलब होता है, डेस्कटॉप कंप्यूटर हम लोग बात करते हैं, और लैपटॉप का मतलब ऐसे कंप्यूटर जो पोर्टेबल हों और लाइटर हों। उसके बाद टूल्स में हम लोग स्मार्टफोन और टैबलेट्स के बारे में देख रहे हैं। तो स्मार्टफोन क्या होता है? स्मार्टफोन जैसा आप नॉर्मल फ़ोन जो यूज करते हैं जो कि हैंडहेल्ड डिवाइस है, ठीक है, जिसको आप हाथ में पकड़ के यूज कर सकते हैं। और इसमें आप सेलुलर नेटवर्क रहता है, यानी आप उसको कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस पर नेट इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका जो प्रोसेसर होता है वो कंप्यूटर के मुकाबले, लैपटॉप के मुकाबले छोटा होता है, ठीक है। इसके अंदर भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है जो कि एंड्रॉयड हो सकता है या एप्पल का आईओएस हो सकता है। और आप इसमें बहुत सारे सॉफ्टवेयर चला सकते हैं। सॉफ्टवेयर का मतलब यहाँ पे ऐप्स से है, ठीक है, जो आप मोबाइल में अपने ऐप्स डाउनलोड करते हैं और उसको चलाते हैं। टैबलेट क्या है? टैबलेट स्मार्टफोन, ठीक है, और लैपटॉप के बीच का है। तो स्मार्टफोन के ही जैसा है लगभग, बट थोड़ा बहुत क्या इसमें डिफरेंस होता है कि जो टैबलेट होता है वो लैपटॉप सॉरी स्मार्टफोन से बड़ा साइज का होता है, ठीक है। जनरली उसका साइज जो स्मार्टफोन है उससे ज़्यादा होता है। और कई बार इसमें टैबलेट में ज़रूरी नहीं है आपको नेटवर्क कनेक्शन दिया भी जाए, ठीक है, कुछ में रहता है बट सब में ऐसा ज़रूरी नहीं है। और आप जो टैबलेट है उसके साथ आप इजीली अपना कीबोर्ड वोर्ड लगा के यूज अच्छे से कर सकते हैं। इसके बाद रेडियो और टीवी हैं। तो रेडियो जो है वो सबसे पुराना टूल है, ठीक है। पहले भी इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता था, अभी भी इसका इस्तेमाल होता है, ठीक है, पर इसका मतलब एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए इस्तेमाल होता है और मेनली ऑडियो के रूप में, ठीक है। इसमें सिर्फ ऑडियो ही हो सकता है, तो ऑडियो ही यहाँ से होता है। और इसके अलावा अभी क्या है, ऑनलाइन रेडियो शुरू हो गया है, ठीक है। आप उन रेडियो को ऑनलाइन एक्सेस कर सकते हैं, आपको नेट, ठीक है, आपको नेट मतलब इंटरनेट ज़रूरी है उसके लिए, आप वहाँ पे भी रेडियो को एक्सेस कर सकते हैं। आप वहाँ पे सारे जो भी उनको सॉन्ग या फिर जो भी चीज़ चल रहा हो आप उसको सुन सकते हैं। और टेलीविज़न जो है, टेलीविज़न कैसा है, ऑडियो और विजुअल फॉर्म में है, ठीक है। आपको यहाँ पे ऑडियो सुनाई भी देगी और साथ में विजुअल दिखाई भी देगा, ठीक है। और इस समय क्या है कि बहुत ही ज़्यादा चैनल्स हैं, हज़ारों चैनल्स हैं, अलग-अलग तरह के लोगों के लिए, उनको जिसको जो पसंद आता है, ठीक है, वो उस तरह का चैनल्स देख सकते हैं। इसके बाद इंटरनेट और हम लोग ईमेल की बात करने वाले हैं। तो इंटरनेट एक ऐसी फैसिलिटी है जिससे कोई भी कनेक्ट करके, ठीक है, वो जितना भी पूरी दुनिया का डाटाबेस है वहाँ पे आराम से जा सकता है, वो पूरा सर्च कर सकता है, चीज़ों को देख सकता है, जान सकता है, जो भी पब्लिकली अवेलेबल हैं। और इसके लिए आपको मतलब कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको अपने ही घर पे, मतलब आप दुनिया के किसी भी कोने में रहें, आप इसको आराम से एक्सेस कर सकते हैं। और ईमेल क्या है, जैसे आप मैसेज भेजते हैं वही फैसिलिटी है, बट ये क्या है, आप इसको ऑनलाइन और इलेक्ट्रॉनिक तरीके से भेज सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको कहीं भी आपको ईमेल भेजना हो, आपको अमेरिका में भेजना हो, किसी दूसरे देश में भेजना हो, ऑस्ट्रेलिया में भेजना हो, तो आप आराम से जो ईमेल्स हैं वो बिल्कुल फ्री में आप ईमेल्स को भेज सकते हैं और आपको उसका रिप्लाई भी तुरंत मिल सकता है। इसके लिए आपको किसी स्पेशल चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ इंटरनेट होना चाहिए, आप इंटरनेट से इसको काम को कर सकते हैं। जबकि अगर आपको मैसेज से ये काम करना हो तो आपको बहुत ही हार्ड पड़ेगा ये। और ईमेल का जो फुल फॉर्म है वो क्या है, इलेक्ट्रॉनिक मेल। क्यों? क्योंकि वो इलेक्ट्रॉनिकली भेजा जाता है, ठीक है, इसलिए। तो इस वीडियो हम लोग इतना ही देख रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो हम लोग जो बाकी और टॉपिक्स हैं उसको देखेंगे कि smartphone versus tablet versus laptop, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, thanks.